जय हिंद। इस वीडियो में हम समझेंगे Mangalam Industry कंपनी के बारे में। इसका पूरा नाम है Mangalam industrial finance limited company. इस कंपनी के क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने के बाद भी शेयर प्राइस में तेजी देखने को नहीं मिल रही है, उल्टा शेयर प्राइस में और गिरावट ही हो रहा है। तो इस गिरावट के पीछे की असली वजह क्या है तथा इसमें तेजी कब से देखने को मिलेगी, यह कंपनी कैसी है, हर एक चीज़ पर इस वीडियो में तसल्ली से बात करेंगे। आइए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, हम जानते हैं कि Mangalam industrial finance limited जो कंपनी है उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में इनकॉर्पोरेट हुई थी, यानी कि स्थापना हुआ था। जब यह कंपनी बना, अस्तित्व में आया, उस समय इसका उद्देश्य था कि यह कंपनी इंडस्ट्रियल क्षेत्रों में काम करेगी, फैक्ट्री के लिए ज़मीन वगैरह तैयार करेगी। लेकिन बाद में यह कंपनी एनबीएफसी में शिफ्ट हो गई, यानी कि non banking financial companies finance का कारोबार करती है। अब समझिए, यह आरबीआई का जो कोलकाता ब्रांच है उससे रजिस्टर्ड है। एनबीएफसी जितनी भी कंपनियां होती है आरबीआई से रजिस्टर्ड होती हैं। इसका मार्केट कैप है लगभग 500 करोड़ के आसपास और शेयर प्राइस है पाँच रुपया। आज के दिन का शेयर प्राइस से देखेंगे तो लगभग दो पॉइंट एक तीन परसेंट की गिरावट इसमें देखने को मिली है। देखिए इस गिरावट के पीछे की वजह क्या है। सबसे पहले तो ये जो स्टॉक है कंसोलिडेशन रेंज में चल रहा है काफ़ी दिनों से, और जब तक आपको पता है कि कंसोलिडेशन रेंज में स्टॉक होता है तो उसमें तेज़ी आता नहीं है। आप देखेंगे लगभग साढ़े पाँच रुपये से लेकर साढ़े चार रुपये इसी के रेंज में इसका शेयर प्राइस पिछले कई दिनों से रह रहा है। अब सवाल है कि इससे बाहर कब निकलेगा, और निकलेगा तो क्या प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे आएगा। सामान्यतः तो प्राइस किसी भी स्टॉक का कंसोलिडेशन से बाहर निकलने के बाद ऊपर ही जाता है। यहाँ क्या हो सकता है, आप देखिए जनवरी 2022 में, यानी कि इसी साल इस स्टॉक ने अपना हाई बनाया था लगभग साढ़े नौ रुपये के आसपास, और आप ग्राफ में देखेंगे तो हाई लगाने के बाद से कंटिन्यूअस इसका शेयर प्राइस डाउन ट्रेंड में ही जा रहा है। तो अगर इस हिसाब से देखें तो कंसोलिडेशन से बाहर निकलने के बाद इसका शेयर प्राइस डाउन ही जाएगा, इसकी प्रोबेबिलिटी बनती है। हालांकि ऐसा होगा, ऐसा हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं है, इससे बाहर निकलने के बाद प्राइस ऊपर भी जा सकता है, और जैसा कि अमूमन होता है। इसलिए यहाँ रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल दोनों आप जान लीजिए। इसका जो पहला रेजिस्टेंस लेवल है छः रुपया सत्रह पैसा का है। रेजिस्टेंस लेवल क्या होता है कि यहाँ पर आपको एक्टिव होते हैं सेलर्स, यहाँ तक जैसे प्राइस बढ़कर जाएगा फिर एक बार डाउन आएगा, उसके बाद फिर ऊपर उठेगा, तो इससे ऊपर जा सकता है। और जो सपोर्ट लेवल होता है वो है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल चार रुपये चौवन पैसा। सपोर्ट लेवल वो होता है जहाँ पर एक्टिव होते हैं बायर्स, यानी कि प्राइस नीचे आएगा यहाँ तक तो वहाँ पर बायर्स एक्टिव होते हैं, उस शेयर को बाई करेंगे और फिर प्राइस बढ़कर ऊपर जाएगा। ये होता है रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल। यहाँ तक तो आप बातें समझ गए। अब चलिए हम लोग देख लेते हैं इसका फंडामेंटल, कि कहीं फंडामेंटल में तो कोई कमी नहीं है जिसकी वजह से इसके शेयर प्राइस में तेजी देखने को नहीं मिल रही है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इस कंपनी का बुक वैल्यू। बुक वैल्यू वो होता है, मान लीजिए कोई कंपनी अगर डूब जाती है, दिवाली हो जाती है, बर्बाद हो जाती है, तो आपको बुक वैल्यू पर शेयर के हिसाब से रुपये लौटाए जाते हैं। इसलिए किसी भी कंपनी का बुक वैल्यू जितना अधिक रहे उतना अच्छा होता है। और यहाँ देखेंगे तो इस कंपनी का बुक वैल्यू एक रुपया से भी कम है, यानी कि इसकी स्थिति बहुत नाजुक है। और इसके अलावा देखेंगे तो रिटर्न ऑन इक्विटी और आर ओ सी दोनों निगेटिव है, यानी कि आपके जो इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट है आपका, उस पर साल भर में कंपनी कुछ भी कमा के नहीं दे रही है। यहाँ देखिए कंपनी के पास कर्जा नहीं है, एकदम डेप्ट फ्री कंपनी है, लेकिन इसके पास फ्री कैश फ्लो भी नहीं है, यानी कि कैश पैसा कंपनी के पास बिल्कुल है ही नहीं, निगेटिव में है। तो ये भी एक निगेटिव बात है।
क्वार्टर फोर का कंपनी का रिजल्ट आया अभी हाल ही में, तो देखिए क्वार्टर फोर में कंपनी का रेवेन्यू नहीं बढ़ा है। पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर थ्री में इसका जो रेवेन्यू था दो करोड़ पाँच लाख का था, जो क्वार्टर फोर में कम होकर एक करोड़ पंद्रह लाख का रह गया। हालांकि रेवेन्यू नहीं बढ़ा है, इसके बावजूद कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है कंसोलिडेशन बिजनेस से। वो सड़सठ लाख का प्रॉफिट हुआ था पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर थ्री में, इस बार बढ़कर एक करोड़ चौंतीस लाख का हुआ। प्रॉफिट बढ़ा है, ये अच्छी बात है। और अगर रेवेन्यू बढ़ा रहा था तो अर्निंग पर शेयर भी बढ़ता। अर्निंग पर शेयर देखिए सेम रह गया है, नहीं बढ़ा है। मेन अर्निंग पर शेयर होता है कि एक साल में आपका जो शेयर है उस पर कितना रुपया या पैसा बढ़ा, यह बढ़ना चाहिए, लेकिन यहाँ नहीं बढ़ा है। अब अगर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो आप देखेंगे इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है लगभग 74.54%। हालांकि इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी अधिक है, तो आप देखकर खुश मत होइएगा कि प्रमोटर्स भर भर के हैं। यहाँ देखिए इसमें लगभग 22% से अधिक की हिस्सेदारी मतलब शेयर्स प्रमोटर्स का गिरवी पड़ा हुआ है, यानी कि प्रमोटर्स के पास जितने शेयर्स हैं उनमें से 22% शेयर्स प्रमोटर्स ने बेचे हुए हैं या गिरवी रखे हुए हैं रुपयों की जरूरत के लिए। पब्लिक की हिस्सेदारी है twenty five point four six percent, तो पब्लिक की हिस्सेदारी इसमें कम है, प्रमोटर्स अधिक है, ये अच्छी बात है। लेकिन प्रमोटर्स ने शेयर्स गिरवी रखे हुए हैं, ये चिंता की बात है। सबसे जो ज़्यादा चिंता की बात है वो ये कि अभी ये स्टॉक ए एस एम लिस्ट में है और ये जब तक स्टॉक ए एस एम लिस्ट में रहेगा इसमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि आपको यह पता होना चाहिए कि जब भी कोई स्टॉक ए एस एम लिस्ट में या जी एस एम लिस्ट में होता है तो उसमें अगर तेज़ी आती भी है तो पाँच परसेंट से अधिक की तेज़ी नहीं आती है। तो अगर आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो आप इंतजार कीजिए एस एम लिस्ट से बाहर आने का। कोई भी स्टॉक सामान्यतः तीन माह तक ही एस एम लिस्ट में रहता है, उसके बाद बाहर आ जाता है, तो आप इंतजार कीजिए एस एम से बाहर आएगा तो स्वाभाविक है इसमें तेज़ी देखने को मिलेगा। वैसे भी यह कंपनी जो है ठीक है, मतलब इसका जो बिजनेस मॉडल है ठीक है और फंडामेंटल भी कुछ खास बुरा नहीं है, आपको इसमें समय देना चाहिए। और जो नए लोग हैं अगर एंट्री लेना चाहते हैं तो देखिए यह एक पेनी स्टॉक है, आप उसमें इसमें उतना ही इन्वेस्टमेंट कीजिएगा जितना अगर आपको रुपया डूब जाता है तो तनाव नहीं हो। उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मन में कोई भी सवाल है, शंका है, डाउट है तो हमसे comment में जरूर पूछिए, मैं सबके comment का रिप्लाई देता हूँ। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं और शेयर बाजार से संबंधित रेगुलर अपडेट पाने के लिए आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद, शुक्रिया।